Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 10 नवंबर और देखेंगे आज के पूरे 15 करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस। तो आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए दोस्तों। साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड मैं आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट में करंट अफेयर्स की क्विज भी है जिसको सॉल्व करके आपको कमेंट बॉक्स में उसका आंसर ज़रूर सबमिट करना है। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें। जो वीडियो को नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, साथ में जो घंटी है उसको ज़रूर ऑन कर लें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करंट अफेयर्स की वीडियो ज़रूर मिले। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर किया करें। इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों दोस्तों मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे करंट अफेयर्स की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। दोस्तों आप प्लीज़ पूरा वीडियो ध्यान से अंत तक जरूर देखा करिए, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे यूके में मानद डायरेक्टर से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में यूके में मानद डायरेक्टर से सम्मानित किया गया है अरुणिमा सिन्हा को। ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए अब आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी बता देते हैं। 6 नवंबर 2018 को अरुणिमा सिन्हा को उनकी प्रेरणादायक उपलब्धियों के लिए यूनाइटेड किंगडम में स्ट्रैथक्लाइड यूनिवर्सिटी द्वारा मानद डायरेक्टर से में सम्मानित किया गया है। ठीक है, आपको बता दें कि 21 मई 2013 को अरुणिमा सिन्हा माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली दुनिया की पहली महिला बन गई थी। ठीक है, दुनिया की पहली महिला एम्प्यूटी बन गई थी। तो यहाँ पे आपको ये भी फैक्ट याद रखना है कि अरुणिमा सिन्हा माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली दुनिया की पहली महिला बनी थी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। उसके अलावा 2015 में उन्हें भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री के, के साथ प्रस्तुत किया गया था। ठीक है, पद्मश्री सम्मानित किया गया था 2015 में। पद्मश्री पुरस्कार जो भारत का सर्वोच्च चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, सम्मानित किया गया था। ठीक है, 2015 में। तो हाल ही में किसे यूके में मानद डायरेक्टर सम्मानित किया गया है? अरुणिमा सिन्हा को। ठीक है, नरेंद्र मोदी भारत के प्राइम मिनिस्टर हैं, राजनाथ सिंह भारत के गृह मंत्री हैं, होम मिनिस्टर हैं, और वेंकैया नायडू हैं भारत के उपराष्ट्रपति। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें दोस्तों, मोटिवेशन के लिए, सपोर्ट करने के लिए। टारगेट है आज का दोस्तों पंद्रह हज़ार लाइक्स का। तो दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि मैं कंटिन्यू सीरीज रखूँ, क्योंकि आप लोग अब आजकल लगता है वीडियो हमारी पसंद नहीं आ रही तो मुझे बंद करना पड़ेगा, व्यूज़ भी बहुत कम आ रहे हैं।
तो यदि आप चाहते हैं कि मैं कंटिन्यू रखूँ तो आज इस वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि मुझे भी अच्छा लगे, मुझे भी लगे कि मेरी मेहनत कामयाब हो रही है, सार्थक हो रही है। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो को पूरा बनाने में मुझे लगभग पाँच से छः घंटे लग जाते हैं पूरा क्वेश्चन टाइप करने में, फिर उसका कंटेंट तैयार करने में, अपलोडिंग और सब तैयार करने में दोस्तों बहुत मेहनत लगती है। यदि आप लोग हमारी मेहनत को आप लोग चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक पहुँचे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें आज जितना ज़्यादा हो सके। यदि आप लोग इतने लोग बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार व्यूज़ हो गए हैं आजकल, तो यदि आप लोग एक एक फ्रेंड भी यदि दस लोगों के साथ शेयर करेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी। इसलिए प्लीज़ आज शेयर करके सपोर्ट ज़रूर करें चैनल को। यदि आपको मेरी वीडियो से थोड़ा सा भी फ़ायदा हुआ हो दोस्तों तो आज आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। फटाफट वीडियो सपोर्ट करिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों प्लीज़, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सिम्बेक्स समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास किन देशों के बीच निर्धारित है? तो इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत और सिंगापुर के बीच, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि सिंगापुर भारत समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास सिम्बेक्स 10 से 21 नवंबर 2018 तक निर्धारित है, ठीक है। देखिए 2018 का संस्करण है सिम्बेक्स की रजत जयंती को चिन्हित करता है। आपको बता दें कि अभ्यास जो है दो चरणों में होंगे, सागर चरण और हार्बर चरण, ठीक है। प्रारंभिक बंदरगाह चरण पोर्ट ब्लेयर में 10 से 12 नवंबर 2018 तक आयोजित किया जाएगा और इसके बाद जो है अंडमान सागर में 12 से 16 नवंबर 2018 तक सागर चरण होगा, ठीक है। तो सिम्बेक्स समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास किन दो देशों के बीच है? भारत और सिंगापुर के बीच। देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको कुछ और एक्स्ट्रा फैक्ट बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। सिम्बैक्स भारत और सिंगापुर के बीच तो होता है, इसके साथ साथ अग्नि योद्धा जो है, अग्नि योद्धा संयुक्त सैन्य अभ्यास ही है, ये भी भारत और सिंगापुर के मध्य होता है। और बोल्ड कुरुक्षेत्र ये भी भारत और सिंगापुर के मध्य होता है। देखिए बता दें आपको कि भारत और यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच होता है सैलवैक्स, ठीक है, सैलवैक्स। और उसके अलावा वज्र प्रहार ये संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और यूएसए के मध्य होता है, ठीक है। और भारत और श्रीलंका के मध्य कौन सा होता है ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है संयुक्त सैन्य अभ्यास अक्सर हर एग्जाम में, इसलिए आपको याद रखना है। स्लिनेक्स जो है दोस्तों भारत और श्रीलंका के मध्य होता है। और मित्र शक्ति, स्लिनेक्स और मित्र शक्ति होता है भारत और श्रीलंका के मध्य। फिर है दोस्तों भारत और बांग्लादेश के मध्य होता है संप्रीति, ठीक है, संप्रीति संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और बांग्लादेश के मध्य। ये चीज़ें आपको क्या करना है, बिल्कुल नोट डाउन करके याद कर लेना है, ठीक है। ये अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। वरुण जो है भारत और फ्रांस के मध्य, सूर्य किरण यह होता है भारत और नेपाल के मध्य, ठीक है, भारत और नेपाल के मध्य। देखिए भारत और जापान के बीच होता है जाइमैक्स, जाइमैक्स संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और नेपाल के मध्य, ठीक है।
उसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि सूर्य किरण तो मैं आपको बता चुका भारत और नेपाल के मध्य, हैंड इन हैंड ये होता है भारत और चीन के मध्य, ठीक है। हैंड इन हैंड संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और चीन के मध्य होता है, ठीक है। मैत्री भारत और थाईलैंड के मध्य, ठीक है, मैत्री भारत और थाईलैंड के मध्य होता है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। एकुवीरन है, ये भी संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और मालदीव के मध्य होता है, ठीक है, एकुवीरन। तो यहाँ पे आपको सिम्बेक्स से समुद्री सैन्य द्विपक्षीय अभ्यास किन दो देशों के बीच निर्धारित है? भारत और श्रीलंका के मध्य। बाकी मैंने जो आपको सारे बताए इसको भी आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। एक और नोट डाउन कर लीजिएगा, कोंकण, ये होता है भारत और यूके के बीच, ठीक है। कोंकण भारत और यूके के बीच होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। वेंकैया नायडू किस देश के तीन दिवसीय यात्रा पर गए हैं? दोस्तों वेंकैया नायडू ये गए हैं तीन दिवसीय यात्रा पर फ्रांस की यात्रा पर, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि उपराष्ट्रपति जो है अपने वेंकैया नायडू ने 9 नवंबर दो अठारह को फ्रांस की तीन दिवसीय यात्रा शुरू की है और वह प्रथम विश्व युद्ध के अंत की शताब्दी मनाने के लिए आयोजित पेरिस पीस फोरम में भाग लेंगे, ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध के अंत की शताब्दी मनाने के लिए पेरिस पीस में ये फोरम में भाग लेंगे। देखिए दोस्तों पेरिस पीस फोरम का उद्देश्य क्या है? बहुपक्षवाद, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और वैश्विक शासन संस्थानों के सुधार के महत्व की पुष्टि करने के लिए एक वैश्विक मंच स्थापित करना, ठीक है। तो वेंकैया नायडू किस देश की तीन दिवसीय यात्रा पर गए हैं? ये गए हैं फ्रांस। फ्रांस की कैपिटल है पेरिस, ठीक है। पेरिस जो है सीन नदी के किनारे स्थित है। पेरिस, फ्रांस की राजधानी पेरिस सीन नदी के किनारे स्थित है और फ्रांस पश्चिमी यूरोप में स्थित एक कंट्री है। फ्रांस के वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं, राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रोन, पीएम है एडुक्की फिलिप्पी, ठीक है, Edouard Philippe, prime minister France के एडवर्ड फिलिप्पी। तो वेंकैया नायडू किस देश की तीन दिवसीय यात्रा पर गए हैं? ये गए हैं फ्रांस की यात्रा पर। और फ्रांस में किस लिए गए हैं पेरिस में? ये प्रथम विश्व युद्ध के जो अंत की शताब्दी मनाने के लिए पेरिस पीस फोरम में भाग लेंगे। यहाँ पे जापान की बात करें तो जापान कैपिटल क्या है? टोक्यो है। जापान के प्राइम मिनिस्टर शिंजो आबे, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। किस राज्य में केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी मिली है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आंध्र प्रदेश में। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। देखिए दोस्तों 8 नवंबर दो हज़ार अठारह को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आंध्र प्रदेश में केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दी है। आंध्र प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2014 की तेरहवीं अनुसूची के तहत आंध्र प्रदेश केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय विजयनगर जिले में स्थापित किया जाएगा। कहाँ पे? विजयनगरम जिले में स्थापित किया जाएगा। इसने केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए 420 करोड़ रुपए की निधि को मंजूरी मिली है। कितना? 420 करोड़ रुपए, ठीक है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो कैपिटल है हैदराबाद। गवर्नर की बात करें तो E S L Narasimhan, C M है एन चंद्रबाबू नायडू। आंध्र प्रदेश का जो राज्य नृत्य है अक्सर पूछा था कचिपुड़ी किस राज्य का नृत्य है ये, तो ये है आंध्र प्रदेश का, ठीक है।
दस साल के लिए ये राजधानी बनी है हैदराबाद, उसके बाद अमरावती बन जाएगी आंध्र प्रदेश की राजधानी। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। किस राज्य में केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी मिली है? आंध्र प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, एशियाई एयर गन चैंपियनशिप में सौरभ चौधरी ने कौन सा पदक जीता है? तो ये जीत लिया है गोल्ड मेडल, ऑप्शन ए। देखिए आपको बता दें, कुवैत सिटी कुवैत में आयोजित एशियाई एयर गन चैंपियनशिप के 10 मीटर एयर पिस्टल में जूनियर पुरुषों के इवेंट में सौरभ चौधरी ने गोल्ड मेडल जीता है और उन्होंने अगस्त 2018 में एशियाई खेलों में शूटिंग में स्वर्ण पदक जीता था। ठीक है, देखिए दोस्तों, उन्होंने सितंबर 2018 में विश्व शूटिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक और अक्टूबर 2018 में अर्जेंटीना में युवा ओलंपिक खेलों में भी स्वर्ण पदक जीते थे। तो एशियाई एयर गन चैंपियनशिप में सौरभ चौधरी ने कौन सा पदक जीत लिया है? गोल्ड मेडल जीत लिया है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में किस देश ने विश्व का पहला ब्लू बॉन्ड जारी किया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन है सेशल्स। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि सेशल्स ने विश्व का पहला ब्लू बॉन्ड जारी किया है, जिसका उद्देश्य है सामुद्रिक एवं मत्स्य पालन परियोजनाओं को प्रोत्साहन प्रदान करना। ठीक है, सेशल्स विश्व का पहला ब्लू बॉन्ड जारी किया है, जिसका उद्देश्य है सामुद्रिक एवं मत्स्य पालन परियोजनाओं को प्रोत्साहन परियोजनाओं को प्रोत्साहन प्रदान करना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ द्वारा किस नाम का स्थान बदलकर उसे अयोध्या रखे जाने की घोषणा की है? फैजाबाद, ऑप्शन सी। देखिए यूपी के जो सीएम है योगी आदित्यनाथ ने फैजा फैजाबाद जिले का नाम बदलकर अयोध्या की जाने की घोषणा की है और सीएम ने अयोध्या में मेडिकल कॉलेज नाम राजर्षि दशरथ और एयरपोर्ट का नाम राम के नाम पर करने की घोषणा की है। दोस्तों आपको बता दें कि अभी हाल ही में इलाहाबाद, जो कि यूपी में स्थित है, इलाहाबाद का नाम बदलकर प्रयागराज किया गया है। ठीक है, प्रयागराज। तो ये भी आपको चीज़ें याद रखनी है। ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अमेरिकी वैज्ञानिकों द्वारा एक वानर प्रजाति के दांत का कितने वर्ष पुराना जीवाश्म खोजने का दावा किया गया है? एक सौ वन पॉइंट टू फाइव करोड़ वर्ष। ठीक है, देखिए अमेरिकी वैज्ञानिकों ने एक वानर प्रजाति के दांत का 1.25 करोड़ साल पुराना जीवाश्म जो है मिला है, जिसके मुताबिक ये दुनिया में अब तक की सबसे छोटी वानर प्रजाति हो सकती है और विलुप्त हो चुकी इस सिमिलस मिन्ट्यूस प्रजाति की वानरों का वजन सिर्फ 3.5 3.6 किलोग्राम था। ठीक है, सिमिलस मिन्यूटस, ठीक है, सिमिलस मिन्यूटस ये प्रजाति का नाम है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी ने आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी ने ड्रेजिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया में कितना प्रतिशत सरकारी हिस्सेदारी बेचने को मंजूरी दी है? हंड्रेड परसेंट, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए, आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी ने ड्रेजिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया में हंड्रेड परसेंट सरकारी हिस्सेदारी बेचने को मंजूरी दे दी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एक दिसंबर से इकतीस जनवरी के बीच भारत समेत 20 देशों को वीज़ा ऑन अराइवल के शुल्क में छूट देने की घोषणा की है, जिससे पर्यटकों को करीब चौवालीस सौ रुपये का फायदा होगा? थाईलैंड, ऑप्शन बी, ठीक है। थाईलैंड कैबिनेट ने एक दिसंबर से इकतीस जनवरी के बीच भारत समेत 20 देशों का वीज़ा ऑन अराइवल शुल्क में छूट देने की घोषणा की, जिससे पर्यटकों को करीब चौवालीस सौ रुपये का फायदा होगा। पाकिस्तान में ईश निंदा केस में बरी होने वाली ईसाई महिला क्या नाम है जिसने नीदरलैंड में शरण की मांग की है? आसिया बीबी। देखिए, पाकिस्तान में ईश निंदा कानून में बरी हुई ईसाई महिला आसिया बीबी उनके परिवार के लिए नीदरलैंड में शरण की अर्जी दी गई है, ठीक है, तो ये याद रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, फोर्टिस हेल्थ केयर सीईओ का क्या नाम है जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है? भवदीप सिंह, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, भारत की दूसरी सबसे बड़ी hospital chain Fortis health care में 3.5 साल की कंपनी के सीईओ का, यानी साढ़े तीन साल से कंपनी के सीईओ का पद संभाल रहे भवदीप सिंह ने इस्तीफा दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है भवदीप सिंह। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में किस राज्य में एक केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दी गई है? आपको बता चुका, आंध्र प्रदेश में, ठीक है। किस देश के सरकारी न्यूज़ चैनल ने हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस रोबोट को बतौर न्यूज़ एंकर नियुक्त किया है? समाचार वाचक। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, चाइना। देखिए, चीन की सरकारी समाचार एजेंसी सिन्हुआ ने आठ नवंबर दो हज़ार अठारह को दर्शकों के सामने एक वर्चुअल न्यूज़ एंकर यानी समाचार वाचक पेश किया चीन में, ठीक है। चीन की राजधानी है बीजिंग, चीन के वर्तमान प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। फिफ्टीन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में कितने हवाई अड्डों पर पीपीपी योजनाओं के तहत लीज पर देने हेतु मंजूरी प्रदान की है? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप यानी पीपीपी, सार्वजनिक निजी भागीदारी योजना के तहत लीज पर देने जाने को मंजूरी दी है। छः, ऑप्शन ए सिक्स, ठीक है। प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने छह हवाई अड्डों को सार्वजनिक निजी भागीदारी यानी पीपीपी योजना के तहत लीज पर दिए जाने हेतु मंजूरी प्रदान की है, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट लास्ट वीडियो का आंसर। भारत की प्रेस काउंसिल द्वारा प्रतिष्ठित राजा राम मोहन राय पुरस्कार किसे चुना गया है? एन रमेश को, ऑप्शन सी राइट था। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। उनचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा?
ऑप्शन दे रखे हैं। उनचासवां भारत का अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया जाएगा? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। प्लीज़ कमेंट करिएगा दोस्तों। और आज जो मैंने बोला है कि वीडियो को शेयर करना है, सपोर्ट करना है चैनल को, यदि आप चाहते हैं कि मैं वीडियोस कंटिन्यू रखूँ दोस्तों, क्योंकि इतने कम व्यूज़ में मुझे नहीं लगता कि अब आप लोगों की वीडियो पसंद आ रही है। पसंद, पसंद आ रही है तो शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। प्लीज़ लाइक शेयर। और दोस्तों यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी तो जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, आप ज़रूर देख लें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो दोस्तों। आपको आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। Thanks a lot for watching. जय हिंद, जय भारत।